नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के खास बुलेटिन में। मध्य प्रदेश में नए दिशा निर्देशों के तहत कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं का संचालन अगले सोमवार से 50 प्रतिशत उपस्थिति के साथ शुरू करने की अनुमति दी गई है और इन कक्षाओं के छात्रों के लिए हफ्ते में दो बार क्लासेस आयोजित की जाएँगी और जबकि ऑनलाइन कक्षाएँ एक साथ जारी रहेंगी। इसके अलावा कक्षा नौवीं और दसवीं की कक्षाएँ पाँच अगस्त से शुरू होगी और कक्षा नौवीं शनिवार को और कक्षा दसवीं बुधवार को लगेगी। साथ ही प्रार्थना सभा और अन्य सभा पर प्रतिबंधित प्रतिबंध रहेगा। और वहीं एमपीसीएम वहीं मध्य प्रदेश सीएस इकबाल सिंह बैंस ने सभी जिला कलेक्टरों और सीएमएचओ को निर्देश दिया कि 26 से 31 के बीच सभी छात्रों, शिक्षकों और शिक्षण संस्थानों के समस्त स्टाफ को कोरोना वैक्सीन लगाई जाए। इसके लिए सुबह 9 से शाम 5 बजे तक टीकाकरण अभियान चलाया जाए। और वहीं मध्य प्रदेश में फर्जी फैसला कांड में पुलिस दो जजों सहित कुछ न्यायालयीन कर्मचारियों को मुलजिम बनाना चाहती है। इसके लिए एसपी आशुतोष बागरी ने हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल को गोपनीय पत्र लिखा है। उसमें उन 27 बिंदुओं का उल्लेख भी किया गया है जिनके आधार पर न्यायालय के कुछ अधिकारी कर्मचारियों की भूमिका संदिग्ध बताई गई है। एमजी रोड थाना पुलिस ने 27 जून को विशेष न्यायाधीश वीरेंद्र सिंह रावत की शिकायत पर ही अज्ञात लोगों के खिलाफ धोखाधड़ी, कूटरचना, षड्यंत्र की धारा में केस दर्ज किया था। और वहीं सीएसपी कोतवाली हरीश मोटवानी ने मामले की जाँच कर फर्जी फैसला बनाने वाले आईएएस संतोष वर्मा को गिरफ्तार कर लिया है। और वहीं सीएसपी ने 27 बिंदुओं पर रिपोर्ट बनाकर एसपी को भेज दी। इस पर एसपी ने 21 जुलाई को रजिस्ट्रार जनरल को पत्र लिख दिया। एसपी के मुताबिक कुछ न्यायालय कर्मियों की भूमिका भी संदिग्ध बताई गई है और उनके नाम भी रिपोर्ट में है। और तत्कालीन डीपीओ मोहम्मद अकरम शेख ने भी पुलिस को बयान दिया था कि फर्जी फैसला बताकर मुझसे अभिमत तैयार करवाया गया है और फैसले की प्रति को स्कैन भी किया था और जाँच में स्कैन करने की पुष्टि भी हो गई है। राज्य प्रशासनिक सेवा के अफसर रहे संतोष वर्मा ने आईएएस अवार्ड पाने के लिए फर्जी फैसला कांड का षड्यंत्र रचा है और 6 अक्टूबर को रावत की कोर्ट से एक फैसले तैयार किया गया जिसमें उसे बरी बताया गया। इसकी प्रति सामान्य प्रशासन विभाग में पेश कर वर्मा ने आईएएस अवार्ड करवा लिया था।
और वहीं इंक्रीमेंट, डीए और प्रमोशन नहीं मिलने से एमपी के कर्मचारी मध्य प्रदेश सरकार से नाराज हैं और आंदोलन की राह पर चल रहे हैं। शनिवार को कर्मचारी फिर सड़क पर उतरे और राज्य भर में ज्ञापन सौंपने का दौर चला। मंत्री, सांसद और विधायकों को ज्ञापन सौंप चेतावनी दी गई है कि अगर उनकी मांगें नहीं मानी गई तो 30 जुलाई से वो अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले जाएंगे। भोपाल में सहकारिता और लोक सेवा प्रबंधन विभाग के मंत्री अरविंद सिंह भदौरिया को ज्ञापन दिया गया और वहीं एमपी अधिकारी कर्मचारी संयुक्त मोर्चा के बैनर तले कर्मचारियों के करीब 43 संगठन चरणबद्ध तरीके से आंदोलन कर रहे हैं। हाल ही में उन्होंने जिला स्तर पर कलेक्टर को ज्ञापन सौंपे थे, जबकि शनिवार को दूसरे चरण में प्रदेश भर में मंत्री, सांसद और विधायकों को ज्ञापन सौंपे जा रहे थे। और वहीं मंत्री भदौरिया को ज्ञापन सौंपते समय मोर्चा के पदाधिकारियों ने मांगों का जल्द निराकरण करने की बात कही है। और वहीं 29 जुलाई से प्रदेश भर के कर्मचारियों द्वारा सामूहिक अवकाश पर जाने और ऑफिसों में लॉकडाउन की स्थिति बनने की बात कही है। इसके बावजूद सरकार मांगों का निराकरण नहीं करती है तो 30 जुलाई से कर्मचारी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले जाएंगे। और वहीं प्रदेश अध्यक्ष जितेंद्र सिंह ने बताया कि ज्ञापन सौंपते समय मंत्री भदौरिया ने मांगों के संबंध में मुख्यमंत्री से चर्चा करने का आश्वासन दिया था। और वहीं प्रदेश सिंह ने कहा कि कोरोना काल में कर्मचारियों ने अपनी जान की परवाह किए बगैर सरकार के साथ कंधा से कंधा मिलाया, इसके बदले में वेतन वृद्धि नहीं दी गई और डीए का आदेश भी रोक दिया गया और प्रमोशन भी नहीं दिए जा रहे हैं, इसलिए आंदोलन का रास्ता अपनाना पड़ रहा है। और वहीं मध्य प्रदेश के इंदौर से अजीबोगरीब खबर सामने आया। यहाँ एक पत्नी ने ही पति को जान से मारने की कोशिश की। पत्नी ने दो लोगों के साथ मिलकर पति को चौथे मंजिल से धक्का दे दिया और घायल शख्स को महाराजा यशवंत राव अस्पताल में भर्ती किया गया है। युवक मौत के डर से बयान भी नहीं बदल रहा है। मामले में पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है। पुलिस के मुताबिक घायल शख्स का नाम हिमांशु चौहान है और वो इंदौर के कनाडिया थाना क्षेत्र की भूरी टेकरी पर रहता है। और परिजनों ने पुलिस को बताया कि हिमांशु रतलाम में नौकरी करता है।
और उसे पत्नी पर शक था तो वह उससे मिलने इंदौर पहुंचा। पत्नी ने जैसे ही दरवाज़ा खोला तो वह हैरान रह गया और उसकी पत्नी अन्य दो युवकों के साथ कमरे में थी। हिमांशु ने विरोध किया तो पत्नी और दोनों युवकों ने हिमांशु के साथ जमकर मारपीट की और उसे चौथी मंजिल से फेंक दिया। हिमांशु को मुंह, पैर और कमरे में कमर में फ्रैक्चर भी की है और उसकी हालत गंभीर है। चीख पुकार सुनकर बिल्डिंग के लोग बाहर आए और युवक को घायल अवस्था में देख उन्होंने हिमांशु को 108 एम्बुलेंस की मदद से एमवाईएच में भर्ती कराया। और हादसे की सूचना मिलने पर जब पुलिस हिमांशु के बयान लेने पहुंची तो उसने कहा कि पैर फिसलने की वजह से गिर गया और वहीं परिजनों ने पत्नी और अन्य युवकों पर बिल्डिंग से नीचे फेंकने का आरोप लगाया है। और वहीं मध्य प्रदेश के ज़्यादातर इलाकों में तेज बारिश का दौर शुरू हो गया है। शुक्रवार को राजधानी भोपाल समेत प्रदेश के कई इलाकों में झमाझम बारिश हुई और मौसम विभाग की माने तो तेज बारिश का ये सिलसिला शनिवार और रविवार को भी जारी है। और मौसम विभाग ने खासतौर से मध्य प्रदेश के भोपाल और नर्मदापुरम संभाग में भारी बारिश की संभावना भी जताई है। और इसके अलावा सागर, रीवा, जबलपुर, शहडोल, उज्जैन, इंदौर, ग्वालियर और चंबल संभाग के जिलों में हल्की बारिश के साथ तेज बौछारें गिर सकती हैं। मौसम विभाग का कहना है कि बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव के क्षेत्र की वजह से तेज बारिश हो रही है। तेज बारिश की संभावना को देखते हुए गृह विभाग ने पुलिस थानों को अलर्ट कर दिया है और गृह मंत्री और राज्य के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा के मुताबिक वो इलाके जो बाढ़ संभावित है वहां के थानों को अलर्ट रहने के लिए कहा गया है। साथ ही साथ आपदा प्रबंधन की टीमों को एक्टिव कर दिया गया। लोगों को पिकनिक स्पॉट पर ऐसी जगहों पर जाने के लिए मना किया गया है जहां पर पानी के बहाव की संभावना रहती है। और वहीं भारी बारिश के साथ ही प्रदेश के ज़्यादातर इलाकों में नदी नाले उफान पर आ गए हैं। बैतूल के भैंसदेही में 24 घंटे में 11 इंच जबकि होशंगाबाद के सुहागपुर में 8 इंच बारिश दर्ज की गई। और वहीं राजधानी भोपाल में भी 2 इंच से ज़्यादा पानी बरसा है। जुलाई के पूरे महीने में राजधानी भोपाल में जितनी बारिश नहीं हुई उतनी अकेले शुक्रवार को हुई। इसको देखते हुए मौसम विभाग ने लोगों को सुरक्षित जगहों पर रहने की सलाह दी है।
और वहीं छत्तीसगढ़ के सुकमा जिले में रविवार को सुरक्षा बलों और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई और एसपी सुनील शर्मा ने कहा, सुकमा जिले के मिनपा और पद्दीगुड़ा के जंगलों में सुरक्षा बलों और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई और सुरक्षा बलों के और नक्सलियों के बीच हुई इस मुठभेड़ में एक नक्सली की मौत भी हो गई है। इससे एक दिन पहले शनिवार को दंतेवाड़ा जिले में चल रहे लोन वर्राटू अभियान के तहत चार नक्सलियों ने एसपी अभिषेक पल्लव के समक्ष आत्मसमर्पण किया था। इन पर विभिन्न थानों में कई मामले दर्ज हैं और एसपी डॉक्टर अभिषेक पल्लव ने बताया कि नक्सलियों की खोखली विचारधारा से तंग आकर और शासन के पुनर्वास नीति से प्रभावित होकर इन नक्सलियों ने आत्मसमर्पण किया था। और उन्होंने आगे बताया कि दरभा डिवीजन के मंग मलांगिया एरिया कमेटी में सक्रिय रहे नक्सली मोटू मरकाम, ललिता तामो, मामन राम कुंजाम और भीमा मरकाम सभी जन मिलिशिया सदस्य निवासी मड़का मिरास ने किंदूर में आत्मसमर्पण किया है। और इन नक्सलियों का चोलानार में आई आई आईईडी ब्लास्ट कर वाहन उड़ाने समेत कई घटनाओं में हाथ रहा है और सभी नक्सलियों को शासन के पुनर्वास नीति के तहत लाभान्वित किया जाएगा और उन्हें प्रोत्साहन राशि प्रदान की गई है और इसके साथ ही कोविड वैक्सीनेशन भी करवाया जा रहा है। और वहीं छत्तीसगढ़ में रामानुजगंज से कांग्रेस विधायक बृहस्पति सिंह के काफिले पर शनिवार रात करीब साढ़े नौ बजे अंबिकापुर के लरंगर साय चौक के पास हमला किया गया और घटने में विधायक के फॉलो वाहन पर पत्थर लगा और वहीं आपको बता दें किसी को चोट नहीं आई है। विधायक भी पूरी तरह से सुरक्षित है। घटना के बाद विधायक सीधे कोतवाली थाना अंबिकापुर पहुंच गए थे। उन्होंने घटना की शिकायत दर्ज कराकर इसे राजनीतिक विद्वेष करार दिया। मानुजगंज विधायक बृहस्पति सिंह शनिवार को अंबिकापुर से रामानुजगंज जा रहे थे और लरंग सराय चौक के पास जैसे ही वे पहुंचे, उनके काफिले पर पथराव किया गया और पथराव करने वाले घटनास्थल से तत्काल भाग भी निकले। एक पत्थर विधायक के फॉलो वाहन के सामने के शीशे पर गिरा और विधायक ने वाहन रोक लिया और पथराव से विधायक के फॉलो वाहन के सामने के शीशे को नुकसान हुआ है और किसी को चोट नहीं आई। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस अधीक्षक अमित कामले में भी कामले भी तत्काल मौके पर पहुंचे और उन्होंने घटनास्थल का निरीक्षण किया और पुलिस की अलग-अलग टीमों को हमलावरों की पहचान कर गिरफ्तारी के निर्देश भी दिए हैं। और वहीं विधायक ने सरगुजा रेंज के पुलिस महानिरीक्षक रतनलाल डांगी और पुलिस अधीक्षक अमित कामले को संपूर्ण घटना की जानकारी दी। और वहीं छत्तीसगढ़ में पिछले 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस के एक सौ छप्पन नए मामले सामने आए हैं। राज्य में इस वायरस से संक्रमित हुए लोगों की संख्या दस लाख एक सौ एक हजार सैंतीस हो गई है और राज्य में शनिवार को एक सौ उनतीस लोग संक्रमण मुक्त भी होने के बाद अस्पतालों से उन्हें छुट्टी दी गई और वहीं दो सौ इक्यासी लोगों ने घर में पृथकवास पूरा किया है। राज्य में शनिवार को कोरोना वायरस से संक्रमित तीन मरीजों की मौत भी हुई। राज्य के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने शनिवार को बताया कि संक्रमण के एक सौ छप्पन मामले सामने आए और उन्होंने आगे बताया कि छत्तीसगढ़ में अब तक दस लाख एक हजार सैंतीस लोगों के संक्रमित होने की पुष्टि हुई है और जबकि नौ लाख चौरासी हजार सात सौ सैंतीस मरीज इलाज के बाद संक्रमण मुक्त हुए हैं और वहीं दो हजार सात सौ नवासी मरीज उपचाराधीन हैं। राज्य में वायरस से संक्रमित तेरह हजार पाँच सौ ग्यारह लोगों की मौत भी हुई है। रायपुर जिले में सबसे अधिक एक लाख सत्तावन हजार छः सौ आठ लोगों में कोरोना वायरस संक्रमण की पुष्टि हुई और जिले में कोरोना वायरस संक्रमित तीन हजार एक सौ छत्तीस लोगों की मौत हुई है। और वहीं छत्तीसगढ़ में बीजेपी के प्रदेश मंत्री ओपी चौधरी ने केंद्र सरकार से ओर से छत्तीसगढ़ के लिए 10 नए मॉडल डिग्री कॉलेजों को मंजूरी दिए जाने पर केंद्र का आभार जताया है। उन्होंने कहा कि केंद्र की ये पहल छत्तीसगढ़ में उच्च शिक्षा को और अधिक गुणवत्तापूर्ण बनाने में क्रांतिकारी सिद्ध होगी। केंद्र द्वारा प्रायोजित राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान के तहत देश के शैक्षिक रूप से पिछड़े जिलों में 130 मॉडल डिग्री कॉलेज खोले जाने की मंजूरी दी गई है। और चौधरी ने कहा कि इस योजना में छत्तीसगढ़ को शामिल करके यहां के युवाओं को कौशल उन्नयन के क्षेत्र में नई दिशा मिलेगी।